नमस्कार, मैं हूँ शिभांगिन दुबे और टेलेंटिड इंडिया न्यूस में आप सभी का स्वागत है यू तो आपने नदी तालाबों में नाउ, क्रूज, स्टीमर और समुद्र में जहाज तेरते देखे होंगे अरे मान लिया मचली, मगर मच, वेल को भी तेरते देखा होगा और तो और मान लिया आपने इमारतों को भी डहते देखा होगा लेकिन कभी अपने पानी में सही सलामा तेरती हुई पांच मंजला बिल्डिंग बिल्कुल नहीं देखी होगी जी हाँ अगर नहीं देखी तो इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए यह क्लिप अभी की नहीं बलकि नवंबर 2018 की है जब चीन के लोगों ने इस बहती हुई पांच मंजला इमारत को आखों के सामने से चीन की ही यांगसी नदी से बहते देखा था यह लोगों के लिए इतने आश्यर की बात थी कि लोगों ने तुरंट इसका वीडियो बनाना शुरू कर दिया आप भी यही सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी इमारत पानी में कैसे तैर सकती है एक सवाल यह भी उठता है कि उस बिल्डिंग के अंदर के लोगों का क्या हुआ होगा मतलब दिमाग के उपजे सारे सवाल शांत हो जाएंगे जब आप इस खबर की सच्चाई सुरेंगे दरसल इस क्लिप की सच्चाई यह है कि इसमें तैरती हुई इमारत कोई साधारन बिल्डिंग नहीं बलकि फ्लोटिंग रेस्टोरेंट है चीन के अध्यकारियों का कहना है कि नीतियों में बदलाओ की कारण इस floating restaurant को shift करने की आवशक्ता थी वैसे या पहली बार नहीं है कि विश्व में ऐसी कई हैरत अंगेस कर देने वाली इमारत ब्रिच से लेकर world record चीन ने बनाए है लेकिन अब भारत भी उन देशों की श्रेडी में आ गया है जो अपने स्तर पर world record बनाने में लगा हुआ है अगर आपको ये जानकरी पसंद आई हो तो सजाद सजा शेयर करें आपकी किसी बेतरे की सुझा होए तो आप हमें YouTube में comment box के जरिये दे सकते हैं और हमारे चनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा शुक्रिया अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें